Hello guys, welcome back to my channel. Today I am going to show in plant. तो यहाँ मैं आपको अपने घर में लगे पौधे दिखाने जा रही हूँ। ये सदाबहार का पौधा है, आप लोग देख सकते हैं इसमें वाइट वाइट फूल था और ये पर्पल हार्ट है। इसके पत्ते पर्पल कलर के होते हैं और ये घर की शोभा बढ़ाता है। ये सो plant हुआ और ये स्पाइडर plant है और ये सिंगोनियम plant है। ये सारे इंडोर plant है फ्रेंड, आप लोग अपने घर के अंदर भी इसे रख सकते हैं। और सिंगोनियम plant और पर्पल हार्ट plant है, ये सब पानी में भी आप इसे अच्छी तरह से ग्रोथ कर सकते हैं। तो ये सीन मेरी घर की सीढ़ी की है, तो आप लोग देख सकते हैं इसका लुक कैसा लग रहा है। मैं सीढ़ी के किनारे इस पौधे को सजाई हूँ और ये सिंगोनियम plant है। इसके डाली को तोड़कर आप अगर दूसरे गमले में लगा देंगे तो वो तुरंत ही उसमें से जड़ निकल जाएगा और वो तुरंत ही लग जाएगा। ये स्पाइडर plant के बीच में एक फ्लावर हुआ था, उसके उस फ्लावर से ये सब छोटे-छोटे पौधे लगे हैं। ये भी ये भी जो पौधे हैं स्पाइडर plant के थे और ये मैं पानी में ग्रोथ की हूँ इन पौधों को। और यहाँ भी ये पर्पल हार्ट है और इसके साइड में सिंगोनियम plant लगाए हैं। ये हैंगिंग पोट में लगाए हैं, इसे घर का लुक बहुत अच्छा लग रहा है। और इधर मैं आपको कुछ पौधे और दिखाती हूँ फ्रेंड। तो मेरी वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखें, अगर अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। और यहाँ मैं आपको ये लीची का छोटा सा पौधा है वो दिखाने जा रही हूँ। तो देख सकते हैं इसमें अभी छोटे-छोटे से पत्ते आ ही रहे हैं। मुझे पेड़ पौधे बहुत पसंद है फ्रेंड, इसलिए मैं ये वीडियो यूट्यूब चैनल पे डाली हूँ। तो ये करी पत्ता का छोटा सा बेबी plant है। करी पत्ता हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक है फ्रेंड। आप इनके चार पांच पत्ते सुबह खाली पेट में खाएंगे तो आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी। इसमें इस पत्ते में कैल्शियम भी पाया जाता है। और ये करी पत्ता का बड़ा सा पौधा है।
इसके पत्ते मैं अपने घर में यूज़ करती हूँ और इसके किनारे भी मैं पौधे लगा रखी हूँ। नीचे देख सकते हैं, एलोवेरा लगा है। ये एलोवेरा सूख गया था गमले में तो फिर मैं निकाल कर मिट्टी में लगा दी हूँ तो इतने अच्छे से ग्रोथ हो गए हैं। और ये गुलाब की डाली लगाई थी तो ये भी अच्छी, इसमें बहुत सारे पत्ते निकल आए हैं। और ये अरबी का पौधा है और ये हरी मिर्च है। अब इसमें एक भी मिर्च नहीं हुई है, बस ये बड़ा हो गया पौधा। और ये है उड़हुल का पौधा। ये येलो कलर का उड़हुल का पौधा है। ये अभी तक कितना बड़ा हो गया, लेकिन एक बार भी अभी इसमें फूल नहीं हुआ है। ऐसे इसके पत्ते बहुत शाइनिंग करते हैं। और ये हमारा छोटा सा मिर्च का पौधा था। और यहाँ भी मैं सिंगोनियम plant लगाई हूँ। और ये पत्थल चट्टा का पौधा है। इसके पत्ते को पीस कर पीने से जो हमारे पेट में पथरी होती है वो गल जाती है। तो आप लोग इसे भी अपने घर में औषधि का काम में ला सकते हैं। और ये भी पत्थल चट्टा ही हुआ। ये बहुत बड़ा plant होता है, उसके बाद इसमें बड़े बड़े से फ्लावर लगते हैं। तो अभी तो ये छोटा सा है। तो अब मैं आपको अपने छत पे जितने पौधे लगाई हूँ वो दिखाऊँगी। ये देखिए, मैं गमले में मिर्च का पौधा लगाई थी। गमले में ही मिर्च का पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ हो चुका है। छत पे इसलिए रखी हूँ क्योंकि यहाँ पे धूप इनको सबसे जल्दी मिल जाता है। और यहाँ पे एक मिर्च भी हुआ है और इससे पहले दो मिर्च और था फ्रेंड, वो मैं तोड़ ली हूँ। और यहाँ पे ये एक गेंदा का पौधा का फूल से इतने सारे गेंदा के पौधे निकल आए हैं। और ये भी फ्लावर का ही पौधा था बीच में। ये अजमाइन का पौधा है, इसमें भी अजमाइन नहीं हुआ, बस इसका जो पत्ता है ना, इसमें बहुत अच्छी महक आती है। और ये भी सदाबहार का plant है, इसमें वाइट कलर और हल्की पिंक कलर की फूल होती है। तो अभी मैं आपको और ऊपर जाकर दिखाती हूँ। तो यहाँ से देखिए मेरे पौधे का लुक। यहाँ पे जो साइड में दिख रहा था वो हल्का पिंक कलर का था और ये अनार का पौधा है छोटा सा। जब ये और ग्रोथ हो जाएगा तो मैं इसे ज़मीन में लगा दूँगी।
उसके बाद यहाँ पे ये भी सदाबहार का पौधा फ्रेंड, और ये है, ये पौधे में से छोटे छोटे से फूल भी आते हैं हल्के पिंक कलर के। और ये तुलसी का पौधा है जो भी इस कोविड नाइन्टीन के लिए बहुत ज़रूरी है। हम लोग इसका काढ़ा बनाकर घर में पीते हैं। और इस साइड में आपको स्नेक plant दिखा रही हूँ। ये स्नेक plant, ये भी इंडोर plant है फ्रेंड, मैं अपने रूम में भी लगाई हूँ और ये छत पे भी लगा रखी हूँ। ये भी plant शो है, शो के लिए बहुत अच्छा है। और यहाँ पे छोटा सा बेबी plant भी निकल रहा है, तीन बेबी plant निकल रहा है। और ये ये है और एक उस साइड में। तो चलिए फ्रेंड, मैं अपने घर के सारे पौधे आपको दिखा दी हूँ। अगर आपको ये पौधे अच्छे लगे होंगे और अगर आपको ये पौधे जो मैं रखी हूँ वो स्टाइल अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट और सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा। तो अब अगले वीडियो में मिलेंगे फ्रेंड। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो वो भी कमेंट कर दीजिए कि अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मेरा वीडियो में कोई लाइक नहीं करता है, लेकिन फिर भी मैं बनाती जाती हूँ। इस मनी plant में जड़ निकल आया है फ्रेंड। आप लोग पानी में भी अच्छे से अच्छे पौधे को ग्रोथ कर सकते हैं। तो thank you. अब मिलेंगे अगले ब्लॉग में। बाय।